नवश्कार दोस्तों क्या आप जानते हैं Government of India के दूर संचार भाग यानि Department of Telecommunication ने जनवरी 2022 में एक पोर्टल लॉंच हिया था जिसका मेनेजेंटा, परपस, गोल या मकसद था टेली कम्मुनिकेशन सेक्टर में हो रहा है फ्रॉट को रोकना, साथी साथ consumer को ऐसी facility प्रोवाइड करना, ताकि वो ये देख सकें कि उनके register ID पे कितने mobile numbers active हैं, और या फिर वे number जिनने कोई दूसरा उनकी register ID से use कर रहा है, तो आई ये इस वीडियो में जाते हैं इसी portal के बारे में तो इस portal का नाम है TEFCOP, जियां, TEFCOP, जिसका फुल फॉर्म है, टेलिकॉम एनलिटिक्स फॉर फ्रॉट मेनेजमेंट और कंसूमर पोटेक्शन जिया, ये portal आपको facility प्रोवाइड करता है, कि आप अपने register ID पर कितने number active हैं, ये देख सकें साथी साथ, आपके पुराने number जो अब use में नहीं है, उन्हें हटा सकें इसके अलावा ये भी देख सकें कि आपकी register ID पर कोई दूसरा तो आपके number को use नहीं कर रहा, इसके अलावा एक और facility प्रोवाइड करता है, कि अगर आपकी register ID पर 9 या उससे ज़्यादा mobile number से active हैं, तो ये आपको SMS भेजता है, as a security तो टेफकोप पर जाके देख सकते हैं, कौन-कौन से number आपकी register ID पर active है ये इस तरह आपकी मदद कर सकता है आप देख सकते हैं, कौन-कौन से number आपकी ID पर register है, या फिर कौन से number जो आपके use के नहीं है, जो आप use में नहीं है आप उन्हें भी अटवा सकते हैं, ये था आज का वीडियो उम्मित का आपको वीडियो पसंद आ रहा है, इसी तरह की तमाम जानकारे के लिए मेरे साथ जुड़े रहे हैं मेरे यूटीब चैनल ग्रेजी बातिक संकत पर और वीडियो को अंततर देखने के लिए आपका बहुत-बहुत, जान्द बाद